हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं अंकित एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपनी क्लास Agri institute U P पे। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। कहते हैं कि असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक न सफल हो चैन नींद को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है। प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है और अपवर्तन के कितने नियम होते हैं, इसको एकदम से हम चुटकियों में करेंगे। हमारे साथ में लगे रहिए आप लोग, दोबारा एक क्लास आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हमारे साथ में आओ देखते हैं कि अपवर्तन क्या होता है। इससे पहले हम बता चुके हैं प्रकाश का परावर्तन। परावर्तन में क्या होता था, प्रकाश आता था और टकराता था किसी दर्पण से दर्पण से और वापस चला जाता था, उसको कहते थे परावर्तन। आज हम बात करने जा रहे हैं अपवर्तन। अपवर्तन में क्या होता है, प्रकाश आता है और इसमें अपारदर्शी माध्यम नहीं होता है। प्रकाश किसी भी वस्तु के या किसी भी माध्यम में आर पार गुजर जाता है। जो और जब गुजर जाता है तो वहाँ पे इसकी चाल में डिफरेंट होता है, मतलब बदलाव आ जाता है। आप लोग देख सकते हो जैसे कि प्रकाश यहाँ से आएगा, जिस स्पीड से आएगा, कांच में जब प्रवेश करेगा क्या तब भी इसकी चाल वही रहेगी? नहीं, इसकी चाल बदल जाएगी। अर्थात जब माध्यम चेंज होते हैं तब प्रकाश की चाल बदल जाती है। हवा में दूसरी चाल रहेगी और निर्वात में दूसरी चाल रहेगी। जल में प्रकाश की चाल दूसरी रहती है और हवा में प्रकाश की चाल दूसरी रहती है। तो प्रकाश जब अपनी चाल माध्यम बदलता है तो चाल बदल देता है, और जब चाल बदल जाती है तो अपवर्तन हो जाता है। अपवर्तन क्या होता है, जब प्रकाश आता है एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो अपने रास्ते से कुछ विचलित हो जाता है। जैसे मान लो प्रकाश की किरणें इस तरीके से आ रही थी बिल्कुल सीधे, लेकिन जैसे ही कांच में वो प्रवेश करेंगी किरणें, वो अपने माध्यम को बदल देंगी तो तुरंत क्या हो जाएंगी, उसका रास्ता बदल जाएगा। समझ रहे हो, प्रकाश अगर सीधे जा रहा था तो अभिलंब की ओर झुकेगा। इसको कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। देखो प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है, प्रकाश अपने मार्ग से विचलित हो जाता है जब माध्यम चेंज करता है, और जब माध्यम चेंज करता है और अपने रास्ते से विचलित हो जाता है, इसी विचलन को कहते हैं प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश का अपवर्तन याद कर लेना, जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाता है। विरल क्या होता है और सघन क्या होता है? विरल होता है यहाँ पे मतलब विर विर जिसको कहते हो आप लोग, ठीक है। और सघन क्या होता है? सघन माने होता है खूब घना घना, ठीक। उसको जैसे एक मान लो रूम है और रूम में चालीस लोग बैठे हैं, ठीक, फिर उसी रूम में सौ लोगों को बैठा दो तो सौ लोग बैठे हैं तो उसको कहा जाएगा सघन, और जब चालीस बैठे थे तब उसको कहा जाएगा विरल। यह होता है। तो प्रकाश जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करता है तब अपने अभिलंब की ओर झुक जाता है। याद कर लेना, अभिलंब की ओर झुक जाता है। ठीक, देख लो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पहली कंडीशन, प्रकाश आ रहा है, यहाँ से प्रकाश की किरणें आ रही हैं, ठीक, ऊपर विरल माध्यम है अर्थात ऊपर वायु भरी हुई है, तो ऊपर से जब आती हैं प्रकाश की किरणें तो सीधे जाना चाहिए था, ये जल भरा हुआ है, जल में सीधे जाना चाहिए था, लेकिन सीधे किरणें ना जा करके अभिलंब की ओर झुक जाती हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि अभिलंब की ओर झुक गई हैं, ठीक, ऐसे आकर के फिर ऐसे प्रकाश हो गया पास में, तो इसको कहते हैं अपवर्तन। क्या कहते हैं? अपवर्तन, अर्थात ये विचलित हो गया प्रकाश। और एक और कंडीशन होती है जब सघन माध्यम से विरल में जाता है, सघन माध्यम से जब विरल में जाता है तो अभिलंब से दूर जाएगा। याद कर लेना, जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करता है तब अभिलंब से दूर हट जाता है। जैसे ऊपर ज़्यादा हवा है, ठीक, और जल है एक नीचे, तो प्रकाश जब हवा से जल में जाएगा तो जल में जाना सीधे चाहिए था, लेकिन जल थोड़ा कठोर होता है, टाइट होता है, हवा से ज़्यादा टाइट, तो अपने अभिलंब की ओर झुक जाएगा। जैसे जाना ऐसे चाहिए था लेकिन पास में ही रह जाएगा, ठीक। और क्या होता है, अगर जल से प्रकाश निकल रहा है, हवा की तरफ जा रहा है, तब क्या होगा, जाना सीधे चाहिए था लेकिन वो हवा में जब जा रहा है तो अभिलंब से और दूर हट जाएगा, आराम से फैलता हुआ चलेगा, ठीक। याद कर लेना, जब विरल माध्यम से सघन में जाता है तो अभिलंब की ओर बढ़ाता है, और जब सघन माध्यम से विरल में जाता है, खूब ज़्यादा सघन था, घना घना क्षेत्र था, उससे जब विरल में जाता है, बिर्रे बिर्रे क्षेत्र में, तो खूब दूर चला जाता है अभिलंब से, ठीक। ये अभिलंब होता है, ठीक, इसको मान लेते हैं कि ये अभिलंब है, ये प्रकाश की किरण है, इसको कहते हैं, जा रही है किरण तो इसको कहो आपतित किरण। क्या है? इसको कहते हैं आपतित किरण, ठीक, इसको क्या कहते हैं? आपतित किरण। और ये जा रही है, यहाँ पे निकल गई है, तो अपवर्तन पढ़ रहे हो तो इसको कहना अपवर्तित किरण। ये वाली क्या है? अपवर्तित किरण। देखो जो आ रही है ये आपतित किरण है, और जो जा रही है, निकल चुकी है, माध्यम मतलब बदल चुकी है, उसको कहते हैं अपवर्तित किरण। कौन सी किरण? अपवर्तित किरण। आने वाली आपतित किरण, जाने वाली अपवर्तित किरण। ऐसे ही इसमें देखो, लिखो, ये कौन सी किरण है? ये किरण आ रही है तो ये हो जाएगी आपतित किरण। ये कौन सी किरण हो जाएगी? ये आपतित किरण है। और जो जा रही है ये वाली क्या हो जाएगी? ये वाली ये हो जाएगी अपवर्तित किरण। ठीक, उम्मीद करता हूं कि ये आप लोग जान गए होंगे आपतित किरण क्या होती है और अपवर्तित किरण क्या होती है। आने वाली आपतित किरण और जाने वाली अपवर्तित किरण, ठीक, ये समझ लेना। परावर्तन में बताया था आपतित किरण और परावर्तन होने के बाद में परावर्तित किरण होती थी। इसमें अपवर्तन है तो अपवर्तित किरण हो जाएगी। ठीक, ये आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आगे हम बता रहे हैं कि इसके नियम क्या होते हैं। अपवर्तन के कई नियम होते हैं, दो नियम होते हैं वो बता रहे हैं।
चलो दोस्तों तो
हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। देखो प्रकाश के अपवर्तन के नियम की बात करते हैं तो अपवर्तन के कितने नियम होते हैं? दो। परावर्तन के कितने बताए थे? दो, उसमें भी दो थे और अपवर्तन के भी दो हैं। अगर आप लोगों ने पीछे वाली क्लास नहीं देखी है तो पीछे जाकर के हमारी प्लेलिस्ट से देख लीजिए, हम बहुत अच्छी ही बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी करवा रहे हैं। ठीक, पूरी साइंस हमारे साथ में लग के आप पढ़ सकते हो। तो अपवर्तन का पहला नियम क्या है? अपवर्तन का पहला नियम होता है कि आपतित किरण, देखो आपतित किरण और अपवर्तित किरण, ठीक, और आपतन बिंदु तीनों एक ही तल पर होते हैं। यहाँ पर हैं कि नहीं है, याद कर लेना। आपतित किरण, देखो आपतित किरण, आपतित माने आने वाली किरण, ठीक, और अपवर्तित किरण, अपवर्तित माने जाने वाली किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु, आपतन बिंदु क्या होता है? ये वाला बिंदु जहां पर ये सब मिल रहे हैं, आपतन बिंदु एक ही तल पर होते हैं। तीनों कहाँ पर रहते हैं? तीनों एक ही तल पर होते हैं। ये परावर्तन का नियम भी होता है। आपतित किरण और परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल पर थे, बताया था। ये भी, इसमें भी वही नियम चलता है कि आने वाली किरण और जाने वाली किरण और अभिलंब जो होता है जिसको आपतन बिंदु कहते हो, ये सब तीनों एक ही तल पर होते हैं, हैं एक जगह पे। ठीक, पहला नियम याद हो गया होगा आपको। आने वाली किरण और जाने वाली अपवर्तित किरण जिसको कहते हो और आपतन बिंदु तीनों एक ही तल पर होते हैं, याद कर लेना। दूसरा नियम क्या होता है? आपतन कोण की ज्या, मतलब आपतन कोण की ज्या का मतलब माप। आपतन कोण कहाँ पर है? ये वाला अभिलंब और आपतित किरण से बना हुआ कोण आपतन कोण होता है, ये वाला, ठीक, इसको कहते हैं आर। ये आपतन कोण है, देख सकते हो आप लोग। आपतन कोण कौन है? अभिलंब और अप, आपतित किरण से बना हुआ कोण। अभिलंब और आपतित किरण से बनता है जो कोण, इसको कहते हैं आपतन कोण। आपतन कोण और अपवर्तित किरण और अभिलंब से जो बनता है इसको कहते हैं, देखो आपतित किरण और अभिलंब से बना कोण आपतन कोण, आ रहा है ऊपर तो आपतन कोण और नीचे जा रहा है तो अपवर्तन कोण। तो याद कर लेना, आपतन कोण और अपवर्तन कोण की जो माप होती है, माप होती है सदैव एक नियतांक रहती है, ठीक, सदैव एक नियतांक रहती है, या ये याद कर सकते हो।
अर्थात साइन आई बटे साइन are होता है। इस वाले नियम को स्नेल का नियम भी कहते हैं। कौन से नियम को? कि आपतन कोण और अपवर्तन कोण सदैव एक नियतांक रहते हैं। इस नियम को हम स्नेल का नियम भी कहते हैं। उम्मीद करता हूं कि दोनों नियम आपको याद हो गए होंगे, ठीक, दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा। देखो फिर से बता देते हैं। पहला नियम होता है कि आने वाली किरण और अपवर्तित किरण अर्थात आपतित किरण और अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु एक ही तल पर होते हैं। दूसरा हमने बताया है कि आपतन कोण, ये वाला आपतन कोण होता है, आपतन कोण और अपवर्तन कोण, ये वाला कोण सदैव एक नियतांक होते हैं, ठीक। अब हम बात करने जा रहे हैं कि अपवर्तन के कारण क्या हैं और उदाहरण क्या हैं। स्क्रीनशॉट आप लोग देख सकते हो कि अपवर्तन का कारण क्या होता है। अपवर्तन का कारण होता है कि प्रकाश की चाल में अंतर होना, अर्थात प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तब उसकी चाल में अंतर हो जाता है। जैसे यहाँ पर देखो विरल माध्यम है, वायु में आ रहा था खूब स्पीड से प्रकाश, लेकिन जैसे ही सघन माध्यम अर्थात जल में पहुंचा तुरंत प्रकाश की चाल में परिवर्तन हो गया, धीमी हो गई गति। और जब प्रकाश की गति धीमी हो गई तो अभिलंब की ओर झुक गया। देखो झुक गया, यहाँ पे प्रकाश आ गया, आना ऐसे चाहिए था, आ ऐसे गया। तो ये होता है कारण कि प्रकाश की चाल जो होती है इसमें अंतर आ जाता है जब माध्यम बदलते हैं, ठीक। अब अगर इसके उदाहरण की बात करें तो पहला उदाहरण होता है तालाब का वास्तविक गहराई से कम गहराई प्रतीत होना। आप लोग देखते हो कि तालाब ज़्यादा गहरा होता है लेकिन आपको ऐसा लगता है कि कम गहरा है, ठीक। और आप लोग आगे पैर रख देते हो और गहरे पानी में पैर चला जाता है। दूसरा होता है कि पानी भरा हो गिलास में और उसमें पेंसिल डाल दो या कोई छड़ी डालो, देखो तुमको टेढ़ी नजर आएगी, ऐसा लगेगा कि ये पेंसिल टूटी हुई है। तो ये कारण होता है अपवर्तन के कारण, ठीक। तारों का टिमटिमाना हम लोग रात में देखते हैं तो तारे जो होते हैं, तारे वो हमको टिमटिमाते हुए नजर आते हैं, ये भी अपवर्तन के कारण होता है। सूर्यास्त के बाद व सूर्योदय से पहले भी सूर्य हमको दिखता है। जैसे सूर्य निकल नहीं पाया है, निकला नहीं है पर सूर्य हमको दिख रहा है, सूर्य निकला नहीं है पर सूर्य हमको दिख रहा है, ये अपवर्तन के कारण होता है। सूर्य वास्तव में डूब गया है लेकिन कुछ समय तक हमको वो दिखाई दिया करता है, ये भी अपवर्तन के कारण होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि अपवर्तन के नियम आपको समझ में आ गए होंगे। देखो दो होते हैं, पहला हमने बताया आपतित किरण और अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु एक ही तल पर होते हैं। दूसरा हमने बताया आपतन कोण की माप और अपवर्तन कोण की माप, ठीक, सदैव एक नियतांक रहती है, इसको स्नेल का नियम भी कहते हैं। ये बोर्ड परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, अपवर्तन के दो नियम लिखो तो आप लोग लिख देना, ठीक। तो हमसे ऐसे ही और लगे रहिए, आगे और भी क्लासें हम डालते हैं, उनको देखते रहिए। अब अगर आपको अगर आपको खूब अच्छी मेरी क्लास लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली क्लास के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।